हे गाइस मैंने मिस्ट गॉरफ चौधरी और वाचिंग मिस्टर गॉरफ तो दोस्तों कैसे हो आप लोग आई हो पाफ सभी बहुत याद अच्छ होंगे तो आप सभी के लिए बहुत बड़ी नियूज है अरिक्षाओं को लेकर के बहुत सारी दुगदाएं थी और जिसमें चात्र भी इस पारिशानी में था कि आगे क्या होने वाला है हम लोगों ने उस द्रिष्टी से एक टास्क फोर्स गठित की थी जो सेक्षने कलेंडर को भी बनाए और इन प्रस्तितियों में हम बहतर से बहतर क्या कर सकते हैं इस द्रिष्टी से एक टास्क फोर्स गठित की थी आज उस टास्क फोर्स ने जो UGC आपको अपने रिपोर्ट थी उस रिपोर्ट के संदर्व में उचसिक्षा सर्चिव अमित खरे और UGC के चेर्मेन डीपी सिंग सब्यादिकारी आज मुझे मिले थे उन्होंने वो रिपोर्ट सौंपी है और उस रिपोर्ट में जो भी नर लिया है कि जो ये अकडमिक केलेंडर है विशेश करके जो परिक्षाई हैं उन परिक्षाओं की दिशा में जो परिक्षाई हैं वो जब ये इस्थिती बहुत सामाने हो जाएगी तो जुलाई में इन परिक्षाओं को किया जाएगा और जुलाई में जो परिक्षाई यदि जो छेत्र अभी उन प्रस्तित्यों से उबर करके नहीं आएंगे और वो कटनाई रहेंगी उसको कोबिड-19 के चलते यदि वो छेत्र मुक्त नहीं वा पूरी तरह और दिक्कते रही तो उन छात्रों के लिए भी उन छेत्रों के लिए भी ये कमेटी ने टास्क फोर्स प्रस्तिति ने अपनी जो संस्तुति दी थी कि उनके लिए विकल्प और विकल्प ये किया जाएगा कि उनको जो समस्टर में जो उसके आंतरिक जो मुल्यंकन है उसके ही मुल्यंकन पर उसको पदोनती के लिए पचास प्रतिसत से सो प्रतिसत तक यदि वो शुरू के ही पहले ही वर्ष में है पहले सेमेस्टर में है लेकिन यदि वो दूसे तीस में है तो फिर पचास प्रतिसत इस वर्ष के जो उसका आंतरिक मुल्यंकन है उसको किया जाएगा और पचास प्रतिसत जो पिछले सेमेस्टर में उसके जो नंबर थी उसका आंकलन किया जाएगा तो कैस जैसे कि आप अपने स्क्रेन पर देख सकते हो जो आपका एडमिशन प्रोसीजर है वो 1 अगस्ट से स्टार्ट होके 31 अगस्ट तक चलने वाला है आपके जो नया batch नया जो year start होगा यानि first semester जो आपका start होगा first September से तो first September से आपका जो new year है वो start हो जाएगा ठीक है उसके बाद बात करते है examination की तो आपका जो exam होगा वो first week of January के अंदर में start हो सकता है और even first January से भी start हो सकता है तो first January से तो नहीं start होगा लेकिन first week of January से start हो सकता है अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो like, share, comment करके मुझे जरूर बताना कि आपको यह वीडियो कैसे लगी अगर आपकी कोई भी query हो तो मुझे से पूछ सकते हो नीचे comment section में और अगर आप मेरे channel पढ़ नहीं हो तो इसको subscribe करके अपना channel बना लो और नीचे comment करके मुझे जरूर बताना कि आपको next वीडियो किस topic पे चाहिए तो चलिए मिलता हो मैं आपसे किसी अगली वीडियो में